दोस्तों, IT विभाग ने कहा है कि आयकर अधिनियम 1961 के अनुसार जो Pan card होल्डर छूट की श्रेणी में नहीं आते हैं, उनके लिए 30 जून 2023 से पहले अपने Pan card को aadhar card se link करवाना अनिवार्य है। जो Pan card होल्डर ऐसा नहीं करेंगे, उनका Pan card 1 जुलाई 2023 से बंद हो जाएगा और Pan card बंद होने के कारण कई तरह की दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। सो दोस्तों, उन दिक्कतों को जानने से पहले आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। नंबर वन, Pan card बंद होने की वजह से बैंक में खाता खुलवाने में दिक्कत आने वाली है। नंबर टू, किसी कंपनी या सरकारी सेक्टर में निवेश करने में दिक्कत आने वाली है। इसके अलावा आप म्यूचुअल फंड में भी निवेश नहीं कर पाएंगे। नंबर थ्री, किसी भी प्रकार की एफडी बेकार हो जाएगी, साथ में अकाउंट के ऑपरेशन में दिक्कत होने वाली है। नंबर फोर, ऑनलाइन ऐप के जरिए जो भी ट्रांजैक्शन है उनमें समस्या होने वाली है, फिर केवाईसी में दिक्कत होगी। नंबर फाइव, किसी भी प्रकार की संपत्ति को खरीदने या बेचने में परेशानी आने वाली है। नंबर सिक्स, शेयर मार्केट में कारोबार करने वाले व्यापारी को परेशानी के साथ इंश्योरेंस के काम में भी दिक्कत होगी। नंबर सेवन, सरकारी नौकरी करने वाले कर्मचारी को दिक्कत, साथ में ट्रांसफर या रिजाइन में दिक्कत होने वाली है। नंबर एट, किसी प्रकार के कॉन्ट्रैक्ट लेकर काम करवाने वाले लोगों को दिक्कत आने वाली है और उनका काम भी अब रद्द किया जाएगा। नंबर नाइन, सभी प्रकार के ट्रस्ट और एनजीओ आदि के दिक्कतों के साथ साथ नई गाड़ी खरीदने या बेचने में दिक्कत आने वाली है। नंबर टेन, Pan card के बिना किसी भी आदमी का क्रेडिट कार्ड जारी नहीं किया जा सकता है। नंबर इलेवन, किसी भी प्रकार की लोन नहीं मिलेगी, इसके साथ डीमैट अकाउंट भी नहीं खोल पाएंगे। नंबर ट्वेल्व, पचास हज़ार रुपये से अधिक के पेमेंट लेने और देने में दिक्कत आने वाली है। नंबर थर्टीन, चेक और ड्राफ्ट से जुड़े कामों में दिक्कत आने वाली है। नंबर फोर्टीन, किसी भी प्रकार की पेंशन राशि को निकालने में दिक्कत या पेंशन को रद्द भी किया जा सकता है। नंबर फिफ्टीन, इसके अलावा भी ऐसे बहुत सारे काम हैं जहां Pan card की आवश्यकता होती है और जब Pan card ही किसी काम का नहीं रहेगा तब ये सारे काम कैसे होंगे। तो दोस्तों, सरकार के इस फैसले से आप सब सहमत है या नहीं, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।